यात्रियों से भरी बस अनियंत्रित होकर पलती जारकन के गड़वा से हुआ बड़ा हाथसा यात्रियों से भरी बस पलट गई गनीमत रही कि इस हाथसे में किसी की जान नहीं गई नहीं तो बड़ा नुकसान हो सकता था बताये जा रहा है कि ड्राइवर के नींद और थकान आने से ये घटना घटी जिस तरह से बस दुरघटना ग्रस्थ हुई है उससे लोगों की जान भी जा सकती थी गड़वा जिले के कांडी थाना शेतर अंतरगत घोरदाग मोड के समीप कांडी से गड़वा जा रही सिंगरा बस अनियंत्रित होकर दुरघटना ग्रस्थ हो गई गटना बुधवार की सुभात तक्रीवन सवच बजे की है राप्त जानकारी के नुसार साड़े पांच बज नीचे खाई में जागिरी इस दोरान चारो चक के बस के उपर हो गए थे सड़क से गुजर रहे रहागीरों वा इस्थानिय लोगों की मदद से उक्तवाहन को सीशे को तोड़ कर सभी सवारियों को सुरक्षित तरीके से बाहर निकाला गया गटना की सूचना मिलता ही अस्पताल मंजियाओ भेजा गया इस दुरघटना में 30 से अधिक सवारियों के घायल होने की बात बताई जा रही है जिसमें देड़ दरजन गंभीर रूप से घायल हैं दुमरसोत सरस्वती देवी सहिजना गडवा शुभमपाल सहित अन्यकावी नाम शामिल है वहीं गाड़ी दुरघटना ग्रस्त होने के बाद चालक घटना स्थल से फरार हो गया वो कांडी से ही गाड़ी को लहराते वे तेज रफतार में चल रहा था अंत में घोड़ प्रकार के जिन्स, सट, बाबा सुट, पैंट, शेरवाने, लेडिज कुर्ती, प्लाजो, फैंसी गाउन्ट, सूट, क्रॉप टॉप यव फैंसी मेडी का अनुपम संग्रा आर बुक्ता के सामें गलैक्सिक कॉंप्लेक्स, में रोड़ गर्वा